Hello and welcome back to channel one guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज का वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, खास करके अगर आप BSc Nursing में admission लेना चाह रहे हो। स्पेशली ये वीडियो महाराष्ट्र स्टूडेंट्स के लिए मैं बना रहा हूँ, क्योंकि अभी MH BSc Nursing CET exams के जो फॉर्म्स है वो चल रहे हैं। Twenty six is the last date, twenty six में लास्ट डेट है, ट्वेंटी सेवन लास्ट डे है पेमेंट का। तो अभी इस बीच आ, कुछ स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस मुझे आए कि अगर गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो उसके लिए हमारा स्कोर कितना होना चाहिए, अगर हमें एलिजिबल भी होना है या फिर पास होना है, कैसे हम बोलेंगे कि हम क्वालिफाइड हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप qualify कब हो गया, कितने मार्क्स पर आप qualify हो गए, और अगर आपको पास होना है, अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो आपका स्कोर कितना होना चाहिए, तो वो दोनों भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। उससे पहले अगर आप BSc Nursing MH BSc Nursing जो CET है उसके लिए प्रिपेयर कर रहे हो एंड आप देख रहे हो, you are looking out for good notes, तो मेडिकेमी हमारा जो चैनल है वहाँ पर हमने कुछ फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के लिए सिंप्लीफाइड नोट्स रखे हैं जो कि मात्र 199 रुपीज़ पे आपको आपके लिए अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहाँ से आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो, वो नोट्स आप ले सकते हो, प्रिंट करके उसको आप पढ़ सकते हो। उसके अलावा हमने रिसेंटली 3000 प्लस MCQs भी अपलोड कर रखे हैं, वहीं पर हमारे चैनल पर उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन पे हम दे देंगे, वहाँ पर आप क्लिक करके वो MCQs पढ़ सकते हो। क्योंकि अभी ये क्या है ना कि ऑनेस्टली आई से कि हम चार पांच लोग बैठ के जब MCQs बनाते हैं तो कई बार होता है कि कुछ MCQs uh, मैंने जो दिया है वो पर्सन बी ने सी ने भी दिए हो, ऐसा हो सकता है। तो अलग अलग सेट्स है हर एक सब्जेक्ट में, जिसमें physics chemistry biology English nursing aptitude, हर एक सब्जेक्ट के सेट्स बनाए हुए हैं। तो हो सकता है कुछ क्वेश्चंस रिपीट हो जाए, I will be very honest with that. But अभी तीन दिनों के लिए ऑफर चल रही है, सिर्फ थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे वो MCQs आपको मिलने वाले हैं और उसमें MCQs update हो रहे हैं और ऐड हो रहे हैं, तो या आप वो भी देख सकते हो। आप वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि अगर आपको महाराष्ट्र में जो MH BSc Nursing CET है, इस CET को, CET exam को या फिर इस एंट्रेंस एग्जाम को अगर आपको qualify करना है तो उसके लिए कुछ क्राइटेरिया है। सबसे पहले अगर आप ओपन कैट, अब ये ओपन कैटेगरी वाइज होता है, ओपन कैटेगरी से अगर आप हो तो आपको 50 परसेंटाइल स्कोर आपका या फिर 50 परसेंटाइल मार्क्स आपके होने चाहिए, ठीक है। अगर आप रिजर्व्ड कैटेगरी से आते हो, किसी भी रिजर्व्ड कैटेगरी जैसे एस सी एस टी जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिजर्वेशंस होते हैं उसमें आप आते हो तो आपका स्कोर 40 परसेंटाइल होना चाहिए।
40 परसेंटाइल मार्क्स आपका स्कोर होना चाहिए। अगर फिजिकली डिसेबल्ड हो तो उन लोगों में, उन स्टूडेंट्स का जो स्कोर है वो 45 से कम, 40 परसेंटाइल मार्क्स से कम आप नहीं होने चाहिए। ठीक है, फिर से सुनिए और ध्यान से देखिए, ये 50 परसेंटाइल है, 40 परसेंटाइल है, 45 परसेंटाइल है। अब आप लोग इसमें परसेंटाइल और परसेंटेज में आप कंफ्यूज हो गए। दो अलग अलग वर्ड्स है, दो अलग अलग टर्म्स है, परसेंटाइल एंड परसेंटेज। अब ये जो परसेंटेज होता है वो आपका इंडिविजुअल स्कोर होता है, जैसे कि आपको 70% मार्क्स मिले तो वो इंडिविजुअल स्कोर हुआ। लेकिन परसेंटाइल जो होता है ना वो आप, आपका स्कोर बाकी स्कोर के साथ, मतलब बा, बाकी जो भी स्टूडेंट्स रहेगा एक्स नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, उनके साथ आपका स्कोर को कंपैरिजन करके आपका रैंक डिफाइन करता है, दैट इज परसेंटाइल स्कोर. अगर हम एग्जांपल देखें इसको समझने के लिए, तो अगर आपका स्कोर है 70% अगर आपका मार्क्स है, हाँ, जैसे कि सीईटी एग्जाम 100 मार्क्स की है, राइट, तो इसमें से अगर आपको 70 मार्क्स मिले या फिर 70% आपका स्कोर है, तो 70% स्कोर है और मान के चलो आपका रैंक है eighty fifth, eighty fifth percentile, eighty fifth, eighty five percentile है या फिर 80 परसेंटाइल है, चलो 80, अ, थोड़ा होल नंबर, मतलब 80 लेते हैं, चलो राउंड फिगर 80 परसेंटाइल अगर आपका स्कोर है, तो इसका मतलब ये है कि ये जो मार्क्स है ना आपके 70%, ये 80% है, मतलब 80% जो भी स्कोर्स आए हैं, 80% जितने, मतलब 80% बच्चे जिनको जितने भी स्कोर्स आए हैं, 80% मार्क्स जितने भी मिले हैं, उससे ऊपर है ये 70%। मतलब जितने भी बच्चों को मार्क्स मिले हैं उस, उसमें ये मार्क्स जो है वो 80% के ऊपर है, मतलब एटीएथ परसेंटाइल या फिर एटीएथ रैंक के ऊपर ये मार्क्स वाला रैंक है। ठीक है, तो थोड़ा ये है कंफ्यूजिंग है, बट इसको समझिए। परसेंटाइल जो है वो ओवरऑल बाकी लोगों के मार्क्स के साथ आपका रैंक बताता है, एंड जो परसेंटेज है वो आपका इंडिविजुअल स्कोर है। ठीक है, तो वो वहां पर मैं अभी क्लास नहीं लगाने वाला, ठीक है, डोंट वरी। तो आपको अगर क्वालिफाई होना है तो 50 परसेंटाइल स्कोर होना चाहिए, रिजर्व कैटेगरी के लिए 40 एंड जो फिजिकली डिसेबल्ड है उनके लिए 45 परसेंटाइल ये स्कोर है। तो आपको अगर आपको इतना स्कोर है, इसमें आप आते हो तो आप क्वालिफाई हो जाते हो। लेकिन अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो लास्ट टाइम के अगर मैं बताऊं पीसीबी के बेसिस पर जो एडमिशंस हुए थे उसमें 99 से लेके 90 या फिर 90 से लेके 99 आप बोलो, इस परसेंटाइल में कई सारे लोग थे, अप्रॉक्स 60 स्टूडेंट्स थे, 57 या 58 थे, अप्रॉक्स 60 स्टूडेंट्स थे जिनको 90 से लेकर 99 तक जिनका स्कोर था, परसेंटाइल स्कोर था, परसेंटेजेस उनके मार्क्स थे। तो ऑब्वियसली परसेंटाइल भी ज़्यादा रहेगा, राइट। तो 50 से लेके ऊपर परसेंटाइल होते हैं, तो अगर आपका स्कोर मान के चलो 90 से लेके 99 तक है तो आपका रैंक, परसेंटाइल रैंक या फिर परसेंटाइल स्कोर जो है आपका वो हाई होने के ज़्यादा चांसेस है अगर आपका स्कोर 90 से लेके 99 के बीच में है। तो गवर्नमेंट कॉलेजेस में सीट्स कितने हैं अभी महाराष्ट्र में 250 सीट्स है। तो अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो इस बीच अगर आपका मार्क्स है, इस बीच अगर आपका स्कोर आता है MH BSc nursing CET में, तो आपके मैक्सिमम चांस रहेंगे, मतलब आप सेफर साइड पे रहोगे, ठीक है, आप सेफर साइड पे रहोगे कि चलो ये तो आपका गवर्नमेंट कॉलेज, गवर्नमेंट सीट आपकी पक्की है। बट अगेन 80 के ऊपर भी अगर आप हो तो भी आपके चांस बनते हैं, ठीक है। तो अगर हम अभी एट द एंड इसको कंक्लूड करें, रिवाइज करें या फिर समराइज करें, तो 80 पर 80 मार्क्स के ऊपर अगर आपके स्कोर है तो आपको कुछ हद तक चांस है। 90 के ऊपर अगर आपका स्कोर है तो आपको डेफिनेटली गवर्नमेंट सीट मिलने के काफ़ी ज़्यादा चांस है। इसके लिए हमने आधार लिया, लास्ट टाइम जो पीसीबी के बेसिस पर था उसमें जो मार्क्स थे इसके बीच इस रेंज में, तो वो 57 58 ऐसे स्टूडेंट्स थे जिनको इतना अच्छा स्कोर था, ठीक है। अगेन आपका जो एलिजिबिलिटी है वो 50 परसेंटाइल है ओपन के लिए एंड कैटेगरी के लिए 40 है। तो ये सबसे पहले आपको ये हिट करना है जिसके लिए आपका स्कोर इससे ऊपर होना चाहिए। जितना अच्छा आपका स्कोर रहेगा उतना आपका परसेंटाइल रैंक या फिर परसेंटाइल स्कोर अच्छा रहेगा। तो अभी तक अगर आप सोच रहे होगे कि चलो फ्री है, मतलब इजी है, हंड्रेड क्वेश्चंस है, पाँच ये मतलब हर एक सब्जेक्ट के ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चंस है, तो इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं रहेगा। यस इजी है, ज़्यादा टफ नहीं है, बट जो क्राइटेरिया है परसेंटाइल का, जब परसेंटाइल की बात आती है ना तो वहाँ पर थोड़ा डिफिकल्टी महसूस होती है, वहाँ पर थोड़ा टफ हो जाता है। इसलिए अच्छे से प्रिपेयर करिए। अगेन अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हो तो आप हमारे नोट्स देख सकते हो जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप हमारे MCQs जो कि 3000 से ज़्यादा MCQs हमने बनाए हैं एंड अभी भी इस MCQs जो भी MCQ सेट है वहाँ पर हम अपडेट कर रहे हैं, तो वो आप रेफर ज़रूर कर सकते हैं। इसके अलावा अभी क्या है ना, स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आता है एडमिशन में। पिछली बार हमारे पास काउंसलिंग के लिए 25 स्टूडेंट्स थे, एक स्टूडेंट था, एक कैंडिडेट थे जो कि 35 अबव थे, फिर भी उनका एडमिशन हुआ था, but at the end college को मतलब uh, समझ में आया कि एज जो है वो ऊपर है, क्योंकि नीट के बेसिस पर था उस टाइम पे एडमिशन, इसलिए नीट में क्या है कि अबव लिमिट नहीं है, अपर एज लिमिट नहीं है, तो ठीक है। बट बाकी जो स्टूडेंट्स थे उनको अपना मार्क्स के अनुसार कौन सा कॉलेज मिलना चाहिए, कौन सा मिलेगा, कौन सा बेस्ट रहेगा, उसके लिए वो हमारे साथ काउंसलिंग में थे। तो अगर आप भी चाहते हो, अब क्या होता है ना कि इस पूरे प्रोसेस में आपको सिर्फ यही नहीं है, आपको ये एग्ज़ाम देने के बाद आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करना होता है, फिर CAP round one and CAP round two होते हैं, फिर उसके बाद मॉपअप राउंड होता है, प्रेफरेंस फिलिंग होती है, तो बहुत सारी चीज़ें होते हैं। और इसमें कॉलेज कैसे फाइंड आउट करें उस पर हालांकि एक वीडियो आने वाला है, आ, कैसे अच्छा कॉलेज आपको मिलेगा। तो अगर आप चाहते हो तो आप हमारे साथ काउंसलिंग ले सकते हो, हमें ज्वाइन कर सकते हो। इस चीज़ के बारे में मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा और उसमें आपको बता दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ आपका जो क्वेश्चन था कि qualify कैसे करें, गवर्नमेंट कॉलेज के लिए मार्क्स कितने चाहिए, तो वो इस वीडियो से आपका क्वेश्चन का आंसर आपको मिल गया है। अगर फिर भी आपके कुछ क्वेश्चंस बाकी है, आ, कोई पूछना है कुछ क्वेश्चन, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, या फिर आप हमारे साथ कॉल बुक करके कॉल पे बात करके आपके क्वेश्चंस सॉल्व कर सकते हो, जिसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कॉल बुक करके आपके जो भी डाउट होते हैं ना, आप टाइम बता दीजिए, उस टाइम पे हमारी तरफ से आपको कॉल आएगा एंड आप बात कर सकते हो, आपके डाउट्स हम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। सो, मिलते हैं अगले वीडियो में। इसके बाद जो भी वीडियोस आने वाले हैं related to M S C E T, B S C nursing C E T and others B S C nursing course के बारे में 2023 में, तो काफ़ी हेल्पफुल वीडियोस आएंगे जो आपको हेल्प करेंगे इस फील्ड में, एडमिशन में, इस प्रोसेस में और कई सारी चीज़ें को समझने के लिए। तो चैनल पे बने रहिए। अगर आप चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, कोई भी चीज़ है कमेंट करते रहिए, लाइक करिए, शेयर करिए। हम वन लाख सब्सक्राइबर्स के काफ़ी कम है, काफ़ी करीब है, 93,000 सब्सक्राइबर्स अभी हमारे चैनल पे है। तो आने वाले दिनों में जल्दी ही हम 100 के हिट करने वाले हैं, तो आप जल्दी करवा सकते हो। फॉर that share करते रहिए एंड सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.